जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों जो मेरा आज का video है ये है एजुकेशन। दोस्तों मेरा आज का video बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए बिल्कुल ध्यान से समझिएगा दोस्तों। दोस्तों एक पेंशनर है, इनका मैसेज आया था मुझे मेल पर। दोस्तों ये रिटायर हुए 30/9/2012 में। दोस्तों इनके लिए OROP 1 एप्लीकेबल थी। दोस्तों इनके साथ हुआ क्या, इनको मिल रही है Notional Pay की pension, इन्हें OROP 1 नहीं मिली। और दोस्तों क्यों नहीं मिली ये सारी चीज़ दोस्तों मैं आपको समझाऊंगा इस video में। सबसे पहले दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि ये जो pension आए ये आए 2012 में। इनकी क्वालिफाइंग सर्विस देखिए, ये है इनकी 16 साल 1 महीने। दोस्तों यानी इनको MACP हवलदार मिली हुई है, इनको जो pension मिल रही है वो हवलदार की मिल रही है। दोस्तों वैसे इनका एक्चुअल में रैंक था नायक का, आप देख रहे हैं एक्स नायक, लेकिन ये 2012 में आए और इनकी क्वालिफाइंग सर्विस 16 साल 1 महीना है, इसलिए इनको जो pension मिलेगी वो हवलदार की मिलेगी। अब दोस्तों अगर हम OROP के अकॉर्डिंग इनकी pension देखें तो दोस्तों इनकी बनती है 19,527 और ये OROP 1 के लिए एलिजिबल भी हैं। इनकी बनती है 19,527। अब दोस्तों इनको OROP क्यों नहीं दी? वो इसलिए नहीं दी क्योंकि Notional Pay में इनकी ज़्यादा pension बन रही है, यानी OROP 1 से ज़्यादा pension बन रही है। मैं आपको दिखाता हूं कैसे। दोस्तों इनकी Notional Pay फिक्स करी यहां पे 33,900 इस पे मैट्रिक्स के हिसाब से। आप देख रहे हैं यहां पे हवलदार रैंक 2800 ग्रेड पे इनकी फिक्स करी है यहां पे 33,900 इनकी लास्ट बेसिक के अकॉर्डिंग, तो 33,900 प्लस उस पे MSP 5200 की, फिर क्लासिफिकेशन अलाउंस 200, टोटल हो गया 39,300। और दोस्तों उसका आधा करेंगे तो यहां पे इनकी बनेगी 19,650। दोस्तों यही pension ये ले रहे हैं, 19,650 पे d.a लगा के ये pension ले रहे हैं। और दोस्तों इनकी डिसेबिलिटी pension भी है तो वो भी ये ले रहे हैं। तो दोस्तों इन्होंने मेरे को पूछा कि सर क्या मुझे OROP 2 मिलेगी? दोस्तों इनको OROP 2 जब मिलेगी जब इनकी pension OROP 2 में Notional Pay से ज़्यादा बन रही हो, यानी मैक्सिमम या फिर बेनिफिशियल pension कौन सी है इनकी। दोस्तों अभी ये ले रहे हैं 19,650 और OROP 1 में इनकी बन रही थी 19,527, तो इनको बेनिफिशियल pension कौन सी दी? Notional Pay की। ऐसे ही OROP 2 में इनकी pension 19,650 से ऊपर जाती है, तो दोस्तों इनके लिए भी OROP 2 एप्लीकेबल होगी, OROP 2 इन्हें मिलेगी। दोस्तों अब ये तो लाजमी बात है कि इनकी OROP 2 में pension 19,527 से आगे बढ़ेगी।
और दोस्तों उन्नीस छह सौ पचास से भी इनकी आगे बढ़ सकती है pension OROP 2 में। तो दोस्तों जो इनके लिए बेनिफिशियल pension होगी वो इन्हें मिलेगी। जैसा मैंने आपको बता दिया कि OROP 2 में अगर इनकी pension उन्नीस छह सौ पचास से ऊपर जाती है तो दोस्तों इनको OROP 2 मिलेगी फिर। तो दोस्तों फर्स्ट फॉर्मुलेशन के आधार पे, सेकंड फॉर्मुलेशन के आधार पे जो आपके लिए बेनिफिशियल pension है वो आप ले सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि इनके लिए बेनिफिशियल pension थी Notional Pay की, जो इनकी फिक्स करी तैंतीस नौ सौ, इस पे इनको OROP 1 से ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा। कितना मिल रहा था? उन्नीस छह सौ पचास का, इसलिए इनको ये pension दी है। तो दोस्तों इनका मेरे पास कॉल भी आया था, इनको भी मैंने अच्छे से समझा दिया था। यही पूछ रहे थे दोस्तों, मेल पे आप देख रहे हैं, क्या सर मुझे OROP 2 मिलेगा या नहीं, मेरी pension कैसे रिवाइज हुआ करेगी, सर आप तो सब जानते हैं, आपको बहुत नॉलेज है, सर प्लीज़ मुझे सही जानकारी दें और मेरा कंफ्यूजन दूर करें, सर आपकी बड़ी कृपया होगी। तो दोस्तों मैंने इनको बहुत अच्छे से समझा दिया है, कॉल पे भी समझा दिया है कि आपके लिए OROP 2 एप्लीकेबल होगी, आप OROP 2 के लिए एलिजिबल हैं। आपकी OROP 2 में pension अगर उन्नीस छह सौ पचास से ऊपर चली जाती है तो दोस्तों इनको फिर Notional Pay की नहीं OROP 2 की pension मिलेगी, क्योंकि OROP 2 की pension जो है फिर वो बेनिफिशियल होगी। तो दोस्तों I hope ये video समझ गए होंगे। आपको video अच्छा लगा तो video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों thank you so much.